यह भव्य मंदिर का निर्माण पूरी दुनिया के अंदर हिंदुस्तान के लोगों के लिए कहा गया कि हिंदुस्तानी तो पिटता रहा, लुटता रहा, अत्याचार होते रहे, उन सब के लिए कहना है, उन सबको बताने की बात हो जाएगी भगवान राम के भव्य मंदिर का निर्माण कि हिंदुस्तानियों की ताकत कैसी है। भगवान राम के भव्य मंदिर का निर्माण भारत फिर से अखंड बनेगा, इसका संकेत देने वाला है।
आप देख रहे हैं आपका अपना news network T T I news. खबर govardhan से है। govardhan giriraj nagari उस समय राममयी हो गई जब राम जन्मभूमि निर्माण के लिए nidhi samarpan abhiyan के तहत निधि समर्पण राम शोभा यात्रा निकाली गई। राम शोभा यात्रा से पहले govardhan के बरसाना रोड स्थित चंद्रा गार्डन में ram mandir निर्माण निधि समर्पण जन सभा का आयोजन किया गया, जहां पर संत जनों और राम भक्तों ने आशीर्वाद लिया। वहीं सभी राम भक्त एकत्रित भी हुए, जहां ram mandir के निर्माण के लिए निधि समर्पण पर चर्चा की गई। वहीं राम परिवार के संत जनों और विशिष्ट अतिथियों द्वारा आरती कर शोभा यात्रा का शुभारंभ किया गया। यात्रा बरसाना रोड से होते हुए डी गड्ढे पर होते हुए बड़ा बाजार होते हुए दस विसा सौ कड्डा दान घाटी होते हुए चंद्रा गार्डन पर जाकर समाप्त हुई। जनसभा में साथ ही साथ आर एस एस के ब्रज प्रांत विभाग प्रचारक गोविंद सिंह का जोशीला भाषण आकर्षण का केंद्र रहा। सभा में मुख्य अतिथि के रूप में संत शिरोमणि सियाराम दास जी महाराज सभा अध्यक्ष के रूप में उपस्थित रहे। वहीं सभा को संबोधित करते हुए सभी राम भक्तों को शुभ आशीर्वचन प्रदान करते हुए ram mandir के भव्य निर्माण की कामना की गई। वहीं विशिष्ट अतिथि के रूप में आए आर एस एस के ब्रज प्रांत विभाग प्रचारक गोविंद सिंह का जोशीला संबोधन आकर्षण का केंद्र रहा। गोविंद सिंह ram mandir पर बोलते हुए विरोधियों पर जमकर बरसे। वहीं गोविंद सिंह कश्मीर और पाकिस्तान पर भी जमकर बोले। इस अवसर पर govardhan क्षेत्र के विधायक ठाकुर कारिंदा सिंह, राधा मोहन दास, रघुनाथ दास सिद्ध, प्रकाश चंद चतुर्वेदी, मुड़िया महंत रामकृष्ण दास, संत दीन बंधु दास, प्रमुख समाजसेवी गौतम खंडेलवाल, समाजसेवी घनश्याम अग्रवाल उर्फ बाचेलाला, व्यापार मंडल अध्यक्ष संजू लाला, आर एस एस कार्यकर्ता प्रकाश सिंह आदि मुख्य रूप से उपस्थित रहे।
जैसा ज्ञानेंद्र जी ने कहा ही है, दुनिया में केवल ताकतवर जो लोग होते हैं वो ताकतवर लोग अपने घर में बहू बेटियों की इज्जत, अपने जमीन जायदाद की सुरक्षा, अपने संस्कृति समाज की रक्षा, अपने आस्था के केंद्र, अपने मठ मंदिरों की रक्षा कर पाते हैं। और जो समाज कमजोर हो जाता है वो अपनी आंखों के सामने अपना सब कुछ खोता हुआ देखता है। आज भारत के लोगों ने शक्ति की उपासना कर कर और प्रभु की कृपा से भगवान राम का भव्य मंदिर का निर्माण होने जा रहा है। कभी अकेले थे लोग, बहुत तरह से मजाक करते थे, लोग कहते थे ये लोग सब पागल हो गए हैं, लेकिन हमारे क्रांतिकारियों ने कहा है ये पागलपन ऐसी दीवानगी ही चाहिए भगवान का काम करने के लिए, राष्ट्र का काम करने के लिए। पागल और दीवाने ही कुछ किया करते हैं और लोग तो यूं ही जिया करते हैं, और लोग तो यूं ही जिया करते हैं। इसीलिए भगवान के काम में ऐसा पागलपन चाहिए। और भगत सिंह ने तो बोला भी था, इन्हीं बिगड़े दिमागों में घनी खुशियों के लक्ष्य हैं, हमें पागल ही रहने दो कि हम पागल ही अच्छे हैं, हम पागल ही अच्छे हैं।